हेलो स्टूडेंट्स, CA Inter की कैसी तैयारी चल रही है आपकी? जनवरी 2025 का अटेम्प्ट ज्यादा दूर नहीं है और मैं आपके लिए लेके आया हूं एक वीडियो जिसमें डिटेल डिस्कशन करेंगे क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। पहले तो ये बताओ, क्या आपको भी ऐसा डर लगता है कि सर हम जो याद करते हैं, हम जो पढ़ते हैं वो हम भूल जाते हैं? हमारे साथ में एक और दिक्कत होती है। क्या दिक्कत होती है? कितने सब्जेक्ट एक दिन में पढ़ने हैं? हम तो सर तीन तीन चार चार सब्जेक्ट उठा लेते हैं, क्या ये अप्रोच सही है? 1.5 डेज एग्जाम में तो 1.5 डेज मिलेंगे, क्या उसकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए? माइंड में ये क्वेश्चन चलते हैं आप लोगों के। कौन से टॉपिक को सबसे पहले करे, किसकी वेटेज ज्यादा है, क्या 40 नंबर की तैयारी करे या 70 नंबर की अप्रोच रखे, कैसी प्रिपरेशन करनी है, क्या ट्वेल्थ वाली अप्रोच या सीए फाउंडेशन वाली अप्रोच चल जाएगी जो लास्ट में पढ़ के चल जाते थे, क्या वो अप्रोच आपकी चल जाएगी? इस वीडियो में मैं आपके साथ में करूंगा डिटेल डिस्कशन क्या होनी चाहिए आपकी स्ट्रेटेजी आज से। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, आराम से पेशेंस रख के सुनना और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों को शेयर कर दो ताकि ये स्ट्रेटेजी ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स के पास में पहुंचती जाए। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ने से पहले हम पहले ये जानेंगे कौन से सब्जेक्ट ज्यादा ट्रिकी है। अगर मैं ग्रुप वन की बात करूं तो आपके accounts, law, taxation and group two की बात करें तो costing, audit, FM plus strategic management subject है। और इनमें ट्रिकी सब्जेक्ट में मैं डायरेक्ट टैक्स को गिनता हूं, ऑडिटिंग एंड एथिक्स को गिनता हूं एंड स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट को गिनता हूं। सॉल्यूशन क्या है? डायरेक्ट टैक्स के साथ में आपको जीएसटी का एग्जाम देना पड़ता है, दोनों 50-50 नंबर के हैं और जीएसटी कंपैरेटिवली इजी है, स्कोर करना ज्यादा इजी है as compare to direct tax, time भी कम लगता है। ऑडिटिंग एंड एथिक्स में अगर बात करें तो 1, 2, 6, 11, 5, 7 ये छह चैप्टर ऐसे हैं जिन पे आपको कमांड बनानी पड़ेगी और इन छह चैप्टर्स पे कमांड बना ली तो you can target exemption in auditing. Strategic management की बात करें तो यहां पे मैं इसके इंपॉर्टेंट चैप्टर डिस्कस करूंगा, पर ये चीज समझ लो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो इसके साथ में चैप्टर सब्जेक्ट है वो है आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में स्कोर करना कंपैरेटिवली इजी होता है as compare to theory subject. बढ़िया आसान सब्जेक्ट है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, स्कोरिंग आराम से अच्छी खासी कर सकते हो। यहाँ पे लेवल पे स्टूडेंट्स सही से प्लानिंग ही नहीं करते कि किस मटेरियल में से हमको पढ़ना है। आईसीएआई का स्टडी मटेरियल तो आप लोग खोलते ही नहीं हो, सच्ची बताओ नहीं खोलते ना? आईसीएआई का स्टडी मटेरियल नहीं खोलते आप, आरटीपी एमटीपी के बारे में हमें कुछ पता ही नहीं है। लास्ट टेन इयर्स के एग्जाम पेपर सर वो क्या होता है, वही यही चीजों के कारण आप लोगों के अटेम्प्ट लगते हैं।
अगर आप लोगों ने ये कंटेंट कवर करा तो आई कैन गारंटी यू आप अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो। यू कैन टारगेट एग्जेम्पशन 60 से 70 नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर अपन बात करें, आप आईसीएआई का स्टडी मटेरियल के सारे एग्जांपल्स बैक क्वेश्चंस कवर करो, आरटीपी एमटीपी लास्ट 4 अटेम्प्ट की आपको कवर करनी है, लास्ट 10 इयर्स के एग्जाम पेपर्स आपको कवर करने हैं। और बच्चों अगर आपको ये पूरा का पूरा एक में ही कंपाइल चाहिए तो हमने इसके लिए पीपी बुक अलग से डिजाइन कर रखी है जो आप हमारी वेबसाइट से ऑर्डर कर सकते हो। आपको एक ही बुक में सारी की सारी चीजें मिल जाएगी। अगर आप लोग ये चीज कर लेते हो, you will be very confident, अपन उस लेवल पे पहुंच जाएंगे कि हम एग्जेम्पशन के ऊपर की बातें करेंगे। देन अपन बच्चों अब प्लान करते हैं कि हर सब्जेक्ट में कौन से चैप्टर्स ऐसे हैं जिन पे हमारा प्रायोरिटी बेसिस पे पहले फोकस होना चाहिए। तो बच्चों उसका तरीका क्या होता है, टाइम कम लगे और हम वेटेज अच्छी खासी कवर कर सके। तो मैं आपको 50 से 60% हर सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगा कि ये पहले टॉपिक्स आपके कंप्लीट होने चाहिए। पहले बात करते हैं एडवांस अकाउंट्स की। एडवांस अकाउंट प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है, एग्जेम्पशन आपका टारगेट आराम से होना चाहिए, जिसमें आपको पहले करना चाहिए कंपनी अकाउंट्स, साथ के साथ में आपको ब्रांच अकाउंटिंग करना चाहिए। ये दोनों मिलके आपके 40 मार्क्स को कवर कर लेंगे। देन उसके बाद में बच्चों क्या कर सकते हो आप, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चूज कर सकते हो जो इजी इजी है, जल्दी जल्दी आपका कवर कर लेते हैं और पास्ट क्वेश्चंस के बेसिस पे कहाँ पे ज्यादा क्वेश्चंस आ रखे हैं, क्योंकि आईसीएआई ने वहां पे एक जनरल वेटेज दे रखी है। फिर अपन बात करते हैं लॉ की। तो लॉ में बच्चों आपके पास में एलएलपी एक्ट है, आपके पास में कंपनीज एक्ट में मैंने 4 टॉपिक आपके लिए निकाल रखे, preliminary, incorporation, share capital and prospectus. अगर मैं इन सबका वेटेज कर दूं तो ये करीब करीब 40 नंबर की वेटेज होती है। 40 नंबर की वेटेज हमको सबसे पहले ये कवर करनी है। कैसे करनी है वो अभी मैं बात करूंगा, थोड़ी सी इसके बारे में और बात करूंगा, रिवीजन कैसा होना चाहिए बात करेंगे, बट अपन पहले आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे पहले फोकस करना है। देन बात करते हैं direct tax and indirect tax. Indirect tax बच्चों पूरा का पूरा आपको जीएसटी सबसे प्रायोरिटी बेसिस पे करना है। और डायरेक्ट टैक्स की बात करें तो house property, capital gain, other source, set off, ये आपके टॉपिक्स हो गए जो आपको कवर करने हैं। हाउस प्रॉपर्टी बहुत इजी टॉपिक है, कैपिटल गेन बहुत स्कोरिंग टॉपिक है, other source and set off again very easy, कम टाइम लगेगा और आप वेटेज भी अच्छी कवर कर लोगे। बच्चों जीएसटी में ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे कुछ टॉपिक इंपॉर्टेंस नई इंपॉर्टेंस की बात ही नहीं आती, सब्जेक्ट बहुत ही कंसाइज है और बहुत ही इजी सब्जेक्ट है। यहां पे 50 नंबर की आपकी कवरेज बहुत जल्दी हो सकती है और आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट करेगी कि टैक्सेशन हम आराम से कर सकेंगे। बच्चों क्या होता है, डायरेक्ट टैक्स में थोड़ा सा फियर होता है, क्योंकि कोर्स थोड़ा सा लेंदी है और बच्चों को अदर सब्जेक्ट पे ही फोकस करना होता है। तो हमारे पास में जीएसटी है जो हमको यहाँ पे एग्जेम्पशन की तरफ लेके चलेगा। क्या ये बात आपको समझ में आती है? देन हम बात करते हैं कॉस्टिंग की। कॉस्टिंग में बच्चों सबसे पहले आपको कॉस्ट शीट पढ़नी है। कॉस्ट शीट अगर आपको नहीं आती तो आप कॉस्टिंग कभी भी ढंग से नहीं समझ पाओगे। कॉस्ट शीट पहले ढंग से करो, पूरी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बनाओ, उसके बाद में material labour overhead, activity based costing and marginal costing की तरफ बढ़ो। ये आपकी 40 से 50% की वेटेज हो जाएगी और इसके बाद में आप स्टैंडर्ड कॉस्टिंग उठा लोगे तो करीब करीब 60 नंबर की वेटेज अपनी हो जाती है। बस कंडीशन सिंपल सी है, पहले आपको कॉस्ट शीट के बारे में पूरी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, वरना कॉस्टिंग पढ़ने में डिफिकल्टी बच्चों को महसूस होती है। देन बात करते हैं ऑडिटिंग की। ये मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है क्योंकि मैं इसी को पढ़ाता हूं, तो ये मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है भाई। अपन बात करते हैं चैप्टर नंबर 1, 11, 2, 6। मैंने इसको चार कैटेगरी में कर रखा है। पहले आपका चैप्टर 1, 11, 2, 6, 20 से 25% कवर करते हैं एंड ये सबसे इजी टॉपिक है। फिर आपको बच्चों कवर करना है चैप्टर नंबर 3। चैप्टर नंबर 3 थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है, बट, बट अगर ये आप नहीं कंप्लीट करोगे तो ये आपका बेस वीक कर देगा। 10 से 12 नंबर की वेटेज है। चैप्टर नंबर 7 छोटा सा चैप्टर है और आपको ये बता दूं चैप्टर नंबर 7 में नए एडिशंस हुए थे, तो आप लोगों के अटेम्प्ट्स के लिए ये वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। 10 से 12 नंबर का चैप्टर है, इजी चैप्टर है। और फिर चैप्टर नंबर 5 जो कि आपका जनरल एडवांस अकाउंट के जो आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ोगे उससे लिंक करते हुए चैप्टर नंबर 5 है आपका, 12 से 15 नंबर की वेटेज इसकी है। टोटल मिला के आपके 50% की वेटेज मैंने आपको बता दी जो सीक्वेंस आपको फॉलो करना है। Then let's talk about FM plus SM. बच्चों एफएम आपको, एफएम आपको पूरी की पूरी कंप्लीट करनी है और एसएम में आपको आइडेंटिफाई करने तीन चैप्टर, तीन चैप्टर ऐसा आइडेंटिफाई करने जो अपन को स्ट्रॉन्ग करने सबसे पहले, ठीक है। अब बच्चों क्या हुआ, आपको ये हर, हर सब्जेक्ट में एक अप्रोच पता पड़ गई कि पहले 50 नंबर 60 नंबर हमें किधर देने, किधर डाइवर्ट करने, पहले आपको ये चीज पता पड़ गई। तो अपना फोकस क्या होगा कि पहले 50 50 60 60 नंबर हर चैप्टर, कोई सा भी आप सब्जेक्ट चालू करते हो सबसे पहले इन टॉपिक्स पे आपका स्पेसिफिकली फोकस होना चाहिए, उसके बाद में आपको बाकी के टॉपिक्स कवर अप करने चाहिए। बच्चों क्या होता है, ज्यादा वेटेज कवर कर ले, कम टाइम लगे, आपकी कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है। क्या ये बात आपको समझ में आती है? देन मैं आपके साथ में डिस्कस करता हूं, आपके साथ में जो आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम्स होती है, इन प्रॉब्लम्स पे मैं थोड़ा सा टाइम स्पेंड करता हूं। पहली चीज सर, भूला, हम गजनी है सर, हमसे बड़ा गजनी कोई नहीं है। क्यों है भाई साहब, हमें याद तो कुछ रहता ही नहीं है। बच्चों इसमें आपकी गलती नहीं है, 18 से 20 दिन तक हमारा ह्यूमन माइंड ऐसा होता है कि कोई भी पर्टिकुलर चीज आप जो स्टडी करते हो, अगर आपके गैप आता है 18 से 20 दिन का, तो आपका वो सब्जेक्ट उतना कमांडिंग पोजीशन में नहीं होता और आप धीरे-धीरे करके भूलना स्टार्ट कर देते हो। ये मैं नहीं कह रहा, ये साइंटिफिकली प्रूवन है। 18 से 20 दिन के बाद में रिटेन पावर थोड़ी सी कम होती है। तो आपको अपना टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से करना है। टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से करने का मतलब क्या बच्चों, देखो आज अगर अभी नहीं जगे ना, अगर अभी सीरियस नहीं हुए अपनी पढ़ाई के लिए तो बड़ी दिक्कत की बात है। क्यों? बाद में जाके फिर एक ग्रुप करे, सर अटेम्प्ट स्किप कर देते, वो वाली नौबत आ जाएगी। तो टाइम मैनेजमेंट आपको प्रॉपर तरीके से करना है और आपको कम से कम 3 बार कोर्स करना है, 3 बार कोर्स करना है। इसके लिए अपन स्ट्रेटेजी की बात करेंगे। टाइम मैनेजमेंट के लिए अपन बोलते हैं कि कम से कम आपको मैनेज ऐसे करना है कि 3 बार आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए। तो आप समझ जाओ, अगर आप चालू करते हो अपनी पढ़ाई सितंबर के बाद में, तो आप कैसे करोगे 3 बार कोर्स? पॉसिबल ही नहीं है। तो टाइम मैनेजमेंट आज से करो, आपकी क्लासेस भी रनिंग में होगी, I know कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर क्लासेस रनिंग के साथ में 3 से 4 घंटे की सेल्फ स्टडी तो आपको निकालनी ही पड़ेगी। कोई भी टीचर आपको पास नहीं करा सकता, पढ़ना खुद को ही पड़ेगा। हम एज अ गाइडेंस आपको पढ़ा रहे हैं, अब हम, हम हमारी मेहनत करेंगे, बट अगर आपके एंड पे सेल्फ स्टडी नहीं होगी तो कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। देन अपन 1.5 डेज की स्ट्रेटेजी को भी ध्यान में रख के चलेंगे, इस पे भी अपन अभी बात करेंगे। और कितने सब्जेक्ट सिंगल डे में करने हैं, ये भी एक बच्चों को बड़ी प्रॉब्लम फेस होती है, इस पे भी अपन बात करेंगे। और कोर्स कंप्लीशन आपका कब तक हो जाना चाहिए, इन सभी टॉपिक्स पे अपन एक बार डिटेल में बात करते हैं। पहले बात करते हैं कि हमारी जो भूलने की आदत है सर, उसका क्या करें। मैंने कहा, मैं बोलता हूं बच्चों देखो, स्पेसिफिकली प्रॉब्लम किसमें होती है, थियोरी में होती है। और थियोरी में भी आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम किसमें होगी, डीटी एंड ऑडिट में। डीटी एंड ऑडिट में प्रॉब्लम होगी, बाकी के सब्जेक्ट्स में इतनी प्रॉब्लम्स नहीं होगी। लॉ में आप यूज टू हो क्योंकि फाउंडेशन में आप लॉ पढ़ के आए हो, तो लॉ में इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं आती जितनी प्रॉब्लम डीटी एंड ऑडिट में आती है। आपको क्या करना है बच्चों, लेट्स से सपोज करो आप है ना ऑडिट को सेलेक्ट करते हो कि ऑडिट हम करने बैठे हैं, आप ऑडिट में फिर 50 से 60% का कवरेज करो, ठीक है। आपने एक टाइम पीरियड बना लिया कि इतने दिनों में मुझे कवर करना है, 50 से 60% आप कवर करो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अब क्या करो बच्चों, यहां पे सपोज करो फर्स्ट डे, फर्स्ट डे आप 10% कवर करते हो, तो सेकंड डे पे आपको क्या करना होता है, यहाँ पे सेकंड डे पे फर्स्ट डे का तो रिवाइज करना ही करना है, साथ के साथ में मुझे एडिशनल पॉइंट्स पढ़ने हैं।
थर्ड डे पे क्या करना है, थर्ड डे पे क्या करना है आपको, आपको क्यूमुलेटिव रिविजन्स करने हैं, मतलब आपको दोनों दिन का रिवीजन करना है। सर इससे तो टाइम ज्यादा लगेगा, मैंने कहा टाइम ज्यादा लग रहा है तो क्या हो गया, बट अगर रिवीजन ही प्रॉपर तरीके से नहीं हुआ तो बड़ी दिक्कत की बात है। क्योंकि बच्चों क्या होता है, आपने सपोज करो इन टॉपिक्स को क्यूमुलेटिवली आपने रिवाइज करा, मतलब उसमें से कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स तो बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे आपके, और हमें यही तो करना है, हमें 100 में से कम से कम 70 नंबर के ऐसे टॉपिक्स करने हैं धीरे धीरे करके कि वो हमारे बहुत स्ट्रांग हो जाए। सर पर प्रॉब्लम तो 18-20 दिन की है। मैंने कहा बच्चों जो आप टॉपिक्स पढ़ रहे हो ना, उसमें आपका प्योरली थियोरी सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, उसमें आपको ये कोशिश करनी है कि 20 से 22 डेज बाद में वो थोड़ा सा रिपीट हुए, मतलब आप उसको कहीं ना कहीं कोई ना कोई टॉपिक उसको रिवाइज करते रहो। जैसे सपोज करो आपने डीटी का हाउस प्रॉपर्टी पढ़ लिया पूरा एक बार का, अब गैप आप ऐसे नहीं आने दो कि 2 महीने का गैप आ जाए, वो बड़ी दिक्कत की बात हो जाएगी। तो थियोरी में, थियोरी में इस तरीके से आपकी अप्रोच होनी चाहिए। अच्छा, एक दूसरी प्रॉब्लम, दूसरी प्रॉब्लम क्या, कितने सब्जेक्ट एट अ टाइम करे। बच्चों आपको मैक्सिमम 2 सब्जेक्ट करने चाहिए, कभी भी इससे ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। क्या होता है, अपन खिचड़ी बना लेते हैं, एक घंटा इस सब्जेक्ट को कर लेंगे, एक घंटा उस सब्जेक्ट को कर लेंगे, फिर अपन पागल हो जाते हैं, अपन को कुछ समझ में नहीं आता, फिर अपन इधर उधर भटकते हैं। अरे बच्चों 2 सब्जेक्ट मैक्सिमम आपको करने हैं, उसमें भी अप्रोच ये रहती है कि प्रैक्टिकल और थियोरी का कॉम्बिनेशन लगाओ। प्रैक्टिकल को टाइम दो 70%, थियोरी को टाइम दो 30%, और थियोरी में भी बच्चों आपको उस टाइम पे पढ़ना है जहां पे आपकी एफिशिएंसी सबसे ज्यादा हुए। क्या ये बात आपको समझ में आती है? Then 1.5 days strategy, sir ये क्या है 1.5 डेज स्ट्रेटेजी? बच्चों इसके लिए आप समझो, आपको कोर्स है ना कितनी बार करना है, आपको हर सब्जेक्ट 3 बार करना है, 3 टाइम्स आपको कोर्स करना है, ठीक है। आप जब फर्स्ट बार कर रहे हो तो आप टाइम नोट करोगे, आप टाइम नोट करोगे कि मुझे पर्टिकुलर टॉपिक में कितना टाइम लगा। लेट से आपने लिखा 2 घंटे, अब आप वहीं पे, वहीं पे नेक्स्ट बार के लिए एक प्लान बनाओ कि 2 घंटे अभी लग रहे ना, तो मुझे नेक्स्ट टाइम में 1 घंटे 30 मिनट में करना है। और थर्ड टाइम में आपका ये प्लान हो जाना चाहिए कि 1 घंटे 30 मिनट में मुझे सेकंड बार में लगा, तो भाई नेक्स्ट बार मुझे 1 घंटे में ये करना है। सर ऐसा क्यों? बच्चों ट्राई टू अंडरस्टैंड, एग्जाम में तो 1.5 डेज ही मिलेंगे। जब तक हम उस लेवल का नहीं सोचेंगे कि हमें 1.5 डेज में क्या स्ट्रेटेजी रखनी है, हम प्लानिंग वहां तक की नहीं करेंगे, तब तक हम कर ही नहीं सकते। आपको प्रॉपर तरीके से उस दिन का सवा दिन की तैयारी आज से स्टार्ट करनी है।
सवा दिन की तैयारी उस समय स्टार्ट नहीं होगी, आज से स्टार्ट होगी। बच्चों मैनी टाइम्स मैंने ये देखा है, बच्चे एग्जाम टाइम में 1.5 डेज में 60 60 70 70 नंबर का कवर करके जा पाते हैं बस। क्यों कवर करके जा पाते हैं? क्योंकि वो 1.5 डेज की स्ट्रेटेजी को समझ ही नहीं पाते। और आपको 3 बार आप रिवाइज कर रहे हो तो आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, एफिशिएंसी बढ़ेगी, टाइम रिड्यूस होगा, और आपको ये कहीं ना कहीं लिखते भी जाना है, ये आपको कहीं ना कहीं लिखना भी है, कंपलसरी है लिखना। और सर और बताओ, मैंने कहा बच्चों एक काम करना, एक काम करना, एक है ना पेन कॉपी निकालो और उसमें आज इस वीडियो को देखने के बाद में हर सब्जेक्ट, हर सब्जेक्ट पे है ना चैप्टर लिखो और वहां पे 1 2 3 ऐसे मार्क्स कर दो। सर इससे क्या होगा, लेट से मैं आपके लिए बना देता हूं, सपोज करो ऑडिट है, चैप्टर 1 2 3 4 5 6, यहां पे आपको जब भी आप कर रहे हो आपको टिक लगाना है हर सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। चैप्टर नंबर 1 पहली बार हो गया टिक लगाओ, चैप्टर नंबर 1 दूसरी बार हो गया टिक लगाओ। सर ऐसा क्या करने की जरूरत है? बच्चों ये आपको मोटिवेशन देता है। अब क्या मोटिवेशन देता है? अरे थोड़ा सा टाइम मिल रहा है ना यार, अपन तो ये टिक, अपन मुझे टिक लगाना है, मुझे तो एक बार रिवाइज और कर लेता हूँ। अरे उसके बर्थडे पे जाना है, अरे छोड़ो ना यार टाइम के लोएगा भाई साहब, मुझे टिक लगाना है, मैं इसको रिवाइज कर लेता हूँ, छोटा सा टॉपिक है, टिक लग जाएगा, क्योंकि कम से कम 3 बार तो टिक लगने ही चाहिए। क्या ये अप्रोच आपको समझ में आती है बच्चों? इतना बूस्टअप होएगा आपका confidence, you will be really motivated by this simple strategy. सब कुछ गेम है माइंड का, सब कुछ गेम माइंड का है। देन अपन बात करते हैं subjects in a single day की, अपन ने बात करी, 1.5 डेज की बात करी, टाइम मैनेजमेंट की बात करी, भूला वाली भी बात कर ली, कोर्स कंप्लीशन आपका कब तक हो जाना चाहिए। अ-, अगर मैं आपको फर्स्ट बार की बात बताऊं, पहली बार आपका पूरा का पूरा कोर्स जनवरी अटेम्प्ट है, उससे 3 महीने पीछे हो जाओ, आ, आप है ना एक काम, आपका कोर्स हो जाना चाहिए करीब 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 अक्टूबर एंड, अक्टूबर एंड में आपको एक बार खुद से रीडिंग हो जानी चाहिए, एक बार खुद से रीडिंग हो जानी चाहिए पूरे की। देखो पहली बार में याद नहीं होता, पहली बार में ऐसा सोचो कि हम भाई प्रैक्टिकल अच्छे से कर लेंगे, थियरी याद भी कर लेंगे, वो नहीं होता, पर कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपकी पहली बार में फर्स्ट रीडिंग आपकी कंप्लीट हो जाना चाहिए और 2 रीडिंग इसके बाद में। और मैंने आपको बताया ये थियरी में जितना क्यूमुलेटिव रिविजन्स करोगे उतना आपके लिए इफेक्टिव होगा। बच्चों बस सिंपल सी एक बात जरूर ध्यान रखना मेरी, आपको कुछ भी हो जाए आपको आईसीएआई का स्टडी मटेरियल के examples plus back questions, RTP, MTP, last 4 attempt, last 10 years exam papers करने ही है। This is a compulsory part. बच्चों प्रॉब्लम यही तो है, आप लोग ये नहीं करते और आपको ये नहीं पता कि आईसीएआई के एज इट इज क्वेश्चंस इनमें से पूछता है। इसके लिए आपके पास में पीपी बुक आप यूज कर सकते हो हमारी, आप पीपी बुक ऑर्डर कर सकते हो जो आपको हेल्प आउट कर देगी, एक ही जगह पे सारी चीजें आपको मिल जाएगी। ठीक है, लास्ट में बस एक छोटा सा पार्ट रह गया। सर इसके बाद में क्या रह गया? मैंने कहा बच्चों लास्ट में एक टेस्ट भी तो दो।
आपको, आपको प्लानिंग टेस्ट की कैसे करनी है, आपको मॉक टेस्ट पेपर्स देने होंगे। मॉक टेस्ट पेपर्स जब आपका कोर्स हो जाएगा, आईसीएआई मॉक टेस्ट पेपर्स निकालता है लास्ट में, आपको मॉक टेस्ट पेपर्स देने हैं। उसके लिए ये तो हमारी हो गई लास्ट में, और आप during, during the whole period आपको कंटिन्यूस टेस्ट देने हैं। कंटिन्यूस टेस्ट आपको देने ही है। जब तक टेस्ट नहीं दोगे पता कैसे पड़ेगा कितने पानी में हो। इसके लिए बच्चों हमारी कंटिन्यूस टेस्ट सीरीज चलती जाती है, ऑल इंडिया लेवल पे हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, आप लोग वो दे सकते हो। बहुत ही नॉमिनल फीस में आपकी टेस्ट प्रैक्टिस हो जाएगी। बच्चों साथ के साथ में मैं आपको बता दूं, हमारा ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून से एक कैप्सूल बैच लॉन्च हो रहा है। डिटेल आपको वेबसाइट में मिल जाएगा, जहां पे हम आपका 75% सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स 50 से 60 घंटे में कवर कराएंगे। This will be a very effective batch. आप लोग अगर ज्वाइन करते हो तो आपका 50 से 60 घंटे में डिटेल 75% का कंटेंट कवर हो जाएगा। इसकी पूरी की पूरी डिटेल आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी। तो बच्चों मन लगा के पढ़ो, शिद्दत से पढ़ो, डेडिकेशन अपने अंदर लेके आओ। आप ही हो वो पर्सन जो अपनी किस्मत बदल सकते हो। बच्चों देखो, आईपीसीसी का पार्ट बढ़िया तरीके से निकला, रैंक वैंक आया, आर्टिकलशिप बढ़िया तरीके से होएगी, आर्टिकलशिप करने का मौका मिलेगा, शांति रहेगी भाई, एक साल पढ़ाई लिखाई नहीं करनी होगी, आराम से प्रैक्टिकल सीए की आपको एक्चुअल में वैल्यू पता पड़ेगी। पर वो चीज करने के लिए आज हमको मेहनत करनी पड़ेगी। और एक चीज सोचो ना, जो आईआईटी वाले होते हैं, जो डॉक्टर की तैयारी कर रहे होते हैं, क्या आप लोगों ने उनको देखा है इधर उधर घूमते हुए, फोन चलाते हुए? नहीं देखा होगा। इलेवेंथ ट्वेल्थ में अगर आईआईटी के बच्चे की बात करो तो वो आपको कहीं दिखेगा भी नहीं, वो कोई सी पार्टी में भी नहीं दिखेगा, कहीं उसके भाई की भी शादी होगी ना तो वो उसमें नहीं दिखेगा। और आप लोग आईपीसीसी में हो, एक प्रोफेशनल कोर्स में हो, इस प्रोफेशनल कोर्स की वैल्यू को समझो और ये समझो कि हमारे लिए कितना टाइम क्रूशियल है, एक एक मिनट कीमती है। तो स्ट्रेटेजी मैंने आपके लिए रेडी कर दी है, इंप्लीमेंट आपको करना होगा। बाकी हम आपके लिए ऐसे छोटे-छोटे वीडियोस कंटिन्यूसली लेके आते रहेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो और मेरे को कमेंट में बताओ क्या आप रेडी हो, क्या आप डेडिकेशन के साथ में पढ़ोगे और क्या आप 70 प्लस की तैयारी करोगे, ऑल इंडिया रैंक की तैयारी करोगे। मेरे को कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दो। Thank you everyone.